नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है नई आशाएं हिंदीपाठमाला Class 6 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 7 मोती। जी हाँ, मोती मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा रचित एक कहानी है। इजी एक्सप्लेनेशन, सॉल्व एक्सरसाइज और वर्कशीट आपको इस वीडियो में मिलेगी। 6 चैप्टर अपलोड हो चुके हैं, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। 6 चैप्टर्स पढ़िए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। पसंद आए वीडियो तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइए। आइए पाठ पढ़ते हैं मोती। इस पाठ में मैं आपको ब्रीफिंग कर देती हूँ। मोती जो है वो राजा साहब की सवारी का एक सीधा और समझदार हाथी था। कभी-कभी गुस्सा करता था, तो एक दिन उसने गुस्से में आके अपने महावत को मार डाला। इससे राजा साहब ने क्या किया, जो मोती है उसकी पदवी छीन ली और अब उससे कुलियों जैसा व्यवहार किया जाता था। भार भरिया जो होते हैं, भार ढोने वाले, ओके। और खाने के लिए उसे सूखी टहनियाँ दी जाती थी। उसे बड़ा बुरा लगता था इस बात का। एक दिन वो जोश में आया, उसने अपनी जंजीर तोड़ डाली और जंगल की तरफ भाग गया। राजा साहब के आदमी भागे उसे पकड़ने के लिए, लेकिन पकड़ नहीं सका कोई। जंगल के हाथियों ने उससे मित्रता नहीं की। महल की ओर चला। रास्ते में उसने देखा राजा साहब शिकार करने के लिए आ रहे हैं। अचानक मोती जो था वो राजा साहब की ओर दौड़ा। राजा साहब एक झोंपड़ी में घुस गए, मोती भी उनके पीछे वहां घुस गया। मोती ने क्या किया, सूंड से ऊपर का जो छप्पर था वो गिरा दिया, पैरों से रोंद डाला। राजा साहब किसी तरह अपनी जान बचा के वहां से भागे। अब उन्होंने शर्त रख दी, 1000 रुपये का इनाम दूंगा जो मोती को पकड़ के राय महल में लाएगा। और मोती के महावत का जो बेटा था वो मुरली था। कमर कसकर मोती को पकड़ लाने के लिए वो तैयार हो गया है। वो 8 साल का ही था। जंगल में जाकर पेड़ पे चढ़ के बैठ गया, इधर उधर नजर दौड़ाने लगा, मोती को ढूंढने लगा। उसने देखा मोती सिर झुकाए उसी पेड़ की ओर चला आ रहा है। मुरली ने मोती को इशारा कर दिया। मोती ने उसे अपने मस्तक पर बैठा लिया। मोती मुरली को राजमहल की ओर ले गया और जब वो राजमहल के द्वार के पास पहुंचा तो मुरली ने चिल्लाकर कहा, डरो मत, मोती बिल्कुल सीधा हो गया है, अब ये किसी को नहीं मारेगा। तो राजा साहब ने मुरली को इनाम दे दिया, अपना खास महावत बना लिया। तो ये जो पार्ट की ब्रीफिंग मैंने की है, इसी कहानी को आज हम वर्ड बाय वर्ड पढ़ने जा रहे हैं। और बताया क्या गया है कि पशु भी संवेदनशील होते हैं, उनमें भी भावनाएं होती है, संवेदनाएं होती हैं। अपने साथ उन जो व्यवहार होता है उसका रिएक्शन वो उसके अकॉर्डिंग ही देते हैं। प्यार मिलेगा तो प्यार देंगे, और अगर कहीं से भी उन्हें दुत्कारा जाता है तो वो फिर उसका बदला लेते हैं। तो वे भी प्यार और मान चाहते, रिस्पेक्ट चाहते हैं। मोती अपनी पदवी खोकर कैसे रिएक्शन करता है, कैसे काबू में आता है, आइए अब वर्ड बाय वर्ड एक्सप्लेनेशन को सुन लीजिए।
मोती राजा साहब की खास सवारी का हाथी था। यूं तो बड़ा सीधा था, बड़ा समझदार था, पर कभी कभी क्या होता था, उसका जो स्वभाव था, मिजाज था, वो गर्म हो जाता था और वो आपे में नहीं रहता था, यानी कि अपने पर जो भी कंट्रोल है वो खो बैठता था। कई बार इंसानों के साथ भी ऐसे ही हो जाता है। उस हालत में उसे किसी बात की सुध ना रहती, यानी कि वो भूल जाता। महावत का दबाव वह नहीं मानता था, यानी कि हाथी जो हाँकने वाला था ना, उसका दबाव, प्रेशर वो झेलता नहीं था। एक बार इसी पागलपन में उसने अपने महावत को मार डाला। राजा साहब ने जब ये खबर सुनी तो उन्हें बड़ा गुस्सा आया। मोती की पदवी छिन गई, उसे राजा साहब की सवारी से निकाल दिया गया, क्योंकि राजा साहब को भी लगा महावत को एक दिन मार दिया तो हो सकता है कल को मेरे पे भी अटैक कर दे। अब कुलियों की तरह उसे लकड़ियां ढोनी पड़ती, पत्थर लादने पड़ते, शाम को पीपल के नीचे मोटी जंजीरों से बांध दिया जाता, उसके सामने सूखी टहनियां डाल दी जाती, उन्हीं को चबाकर वो भूखी आग बुझाता। जब वह अपनी इस दशा को पहली दशा से मिलाता तो बहुत चंचल हो जाता। वह सोचता, कहाँ मैं राजा का सबसे प्यारा हाथी था और कहाँ आज मामूली मजदूर हूँ। ये सोचकर वह जोर जोर से चिंगाड़ता, उछलता, मतलब गुस्सा आता उसे। आखिर एक दिन उसे इतना जोश आया कि उसने लोहे की जंजीर तोड़ डाली, जंगल की तरफ भाग गया। थोड़ी ही दूर पर एक नदी थी। मोती पहले उस नदी में जाकर खूब नहाया, तब वहां से जंगल की ओर गया। राजा साहब के आदमी उसे पकड़ने के लिए दौड़े, मगर मारे डर के कोई उसके पास ना जा सका। जंगल का जानवर जंगल में ही चला गया। तो मतलब उसमें भी संवेदनाएं थी, उसे बर्दाश्त नहीं हुआ कि मेरे साथ ऐसा व्यवहार हो रहा है। फिर एक दिन क्या किया उसने, जंगल में दूसरे हाथियों ने जब मोती के गले में रस्सी देखी या पाँव में टूटी जंजीर देखी तो मुंह फेर लिया, यानी कि उससे फ्रेंडशिप नहीं की, उससे दोस्ती नहीं की, नाराज हो गए। मोती भागता हुआ महल की ओर चला। रास्ते में उसने देखा राजा साहब शिकारियों के साथ घोड़े पर सवार चले आ रहे हैं। वो तुरंत एक बड़ी चट्टान की आड़ में छिप गया, यानी कि उसने एक चट्टान का सहारा सहारा ले लिया और उसके पर्दे में जाकर छिप गया। धूप तेज थी। राजा साहब जरा दम लेने को घोड़े से उतरे, यानी कि थोड़ी सी सांस लेने को, आराम करने को। अचानक मोती चट्टान की आड़ से निकला, चिंगाड़ता हुआ राजा साहब की ओर दौड़ा। राजा साहब घबराकर भागे, एक छोटी झोंपड़ी में घुस गए। मोती भी पीछे पीछे वहां जा पहुंचा। उसने राजा साहब को अंदर घुसते हुए देख लिया था। उसने अपनी सूंड से ऊपर का छप्पर गिरा दिया, पैरों से रोंद डाला। भीतर राजा साहब का डर के मारे बुरा हाल था। जान बचने की कोई उम्मीद नहीं थी, कोई आशा नहीं थी। किसी तरह जान पर खेलकर वो पीछे दीवार पे चढ़ गए और दूसरी तरफ कूदकर बाहर निकले। जान पर खेलकर अपने आप को मुसीबत में डालकर महल लौटकर राजा साहब ने ढिंडोरा पिटवा दिया कि जो व्यक्ति मोती को जिंदा पकड़ के लाएगा उसे मैं एक हज़ार रुपये इनाम दूंगा। इनाम के लालच में बहुत सारे लोग आए, जंगल में जाकर मोती को पकड़ने की कोशिश की, पर कोई भी कामयाब होकर नहीं लौटा, यानी कि किसी को भी सक्सेस नहीं मिली। मोती के महावत का एक लड़का था और उस लड़के का नाम क्या था? मुरली। वो कितने साल का था? आठ बरस का।
ये वही मुरली था जिसके बाप को आ, मोती ने मार दिया था, यानी कि महावत को मारा था ना स्टार्टिंग में। राजा साहब दया करके उसे और उसकी माँ को खाने पहनने के लिए कुछ खर्च दिया करते थे। मुरली था तो बालक, पर हिम्मत का धनी था। कमर कसकर मोती को पकड़ कर लाने के लिए वो तैयार हो गया। कमर कसना मतलब रेडी हो गया, वो तैयार हो गया। जंगल में जाकर एक पेड़ पर चढ़कर बैठ गया। इधर उधर नजरें दौड़ाकर मोती को ढूंढने लगा। उसने देखा कि मोती सिर झुकाए उसी पेड़ की ओर चला आ रहा है। ज्यों ही मोती उस पेड़ के नीचे आया, मुरली ने पेड़ पर उसे पेड़ पर से उसे पुचकारा, मोती। मोती ने मुरली की ओर देखा, फौरन पहचान गया। ये वही मुरली था जिसे वह अपनी सूंड से उठाकर अपने मस्तक पर बिठा लेता था। मैंने ही इसके बाप को मार डाला, ऐसा सोचकर उसे मुरली पर बड़ी दया आई। यानी कि हाथी भी सोच रहा था कि मैंने इसके बाप को मार डाला है। वो खुश होकर सूंड हिलाने लगा। मुरली पेड़ से नीचे उतरा, मोती की सूंड को प्यार से थपथपाने लगा। उसने मोती को बैठ जाने का इशारा किया, पर हाथी था, बैठा नहीं, बल्कि उसने मुरली को अपनी सूंड से उठाकर पहले की तरह अपने मस्तक पे बिठा लिया और राजमहल की ओर चल दिया। मुरली जब मोती को लिए हुए राजमहल के द्वार पे पहुंचा तो सबने दांतों तले उंगली दबा ली। अब दांतों तले उंगली दबाना मतलब हैरान हो जाना कि आठ साल का लड़का ले आया राजमहल। सारे लोग गए थे पकड़ने के लिए, किसी के काबू नहीं आया, सब कामयाब ना होकर लौटे थे। मुरली चिल्लाकर बोला, डरो मत, मोती बिल्कुल सीधा हो गया, अभी वह किसी को नहीं मारेगा। राजा साहब ने मुरली को एक हजार रुपयों का इनाम तो दिया ही, उसे अपना खास महावत बना लिया। जो पदवी इसके बाप की थी वो बेटे को दे दी। मोती फिर राजा साहब का सबसे प्यारा हाथी बन गया था। तो ये उपन्यास सम्राट मुंशी प्रेमचंद की कहानी है मोती। तो आपने देखा, जब मोती को प्यार मिला, पदवी वापस मिली, तो मोती काबू में आ गया। तो पशु भी इंसानों की तरह ही होते हैं, बेजुबान ज़रूर होते हैं, लेकिन भावनाएं उनके अंदर वैसी ही होती हैं। इसलिए हमें पशुओं की भी उतनी ही रिस्पेक्ट करनी चाहिए। ओके, तो हाथी के स्वभाव के बारे में, उसके व्यवहार के बारे में, उसके खान पान के बारे में जानकारी इकट्ठी कीजिए और अपनी कक्षा में अपनी अध्यापिका को सुनाइए। ठीक है, चलिए आइए एक्सरसाइज की तरफ आगे बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, मोती कौन था? तो आपको पता ही है, राजा साहब की खास सवारी का हाथी था। मोती ने महावत को क्यों मारा था? पागलपन में। मोती जंगल की ओर क्यों भाग गया? जोश में आ गया था ना, लोहे की जंजीर को तोड़कर भाग गया। मोती ने राजा साहब का पीछा क्यों किया? क्योंकि जंगल में उसने देख लिया था शिकारियों के साथ पकड़ने के लिए आ रहे हैं, तो पागल हो गया था, राजा साहब का पीछा किया क्योंकि उसका मानना था राजा साहब के कारण ही उसकी ये दशा हुई है। वो एक्चुअली राजा साहब को ब्लेम कर रहा था।
उसके बाद मुरली कौन था? तो मोती के महावत के लड़के का नाम मुरली था। मोती का स्वभाव कैसा था? वो बड़ा सीधा समझदार था, कभी-कभी उसका मिजाज गर्म हो जाता था, तब वो अपने आप पर काबू नहीं रख पाता था। राजा ने मोती को अपनी सवारी से क्यों निकाल दिया बच्चों? ये इस प्रश्न का जवाब आपको नहीं मिलेगा इसमें, तो आप बताइए क्यों निकाला था? जी हाँ, एक दिन पागलपन में उसने अपने महावत को मार डाला था, तो राजा साहब ने जब ये खबर सुनी थी तो उन्हें बड़ा गुस्सा आया था, तो उन्होंने मोती की पदवी छीन ली थी और राजा साहब की सवारी से निकाल दिया था। ठीक है, जंगल के हाथियों ने मोती के साथ कैसा व्यवहार किया? तो उन्होंने मोती के गले में रस्सी बांधी, पाँव में टूटी जंजीर देखी। जब दूसरे हाथियों ने सॉरी रस्सी बांधी नहीं, रस्सी बंधी हुई देखी तो उन्होंने मुंह फेर लिया। उन्होंने ऐसा किया क्योंकि उन्हें पता चला कि वो एक पालतू जानवर है और बेड़ियां तोड़कर आया है। उसके बाद राजा साहब ने मोती के बारे में क्या घोषणा करवाई कि जो भी इसे पकड़ के लाएगा जिंदा, मैं एक हज़ार रुपये दूंगा। मुरली मोती को राजमहल कैसे लेकर आया था? बड़ी शान से लाया था भाई, वो तो उसकी सूंड पे ही चढ़ के आया था। मोती ने तो उसे अपनी सूंड से उठाकर अपने मस्तक पे बिठा लिया था। दोनों राजमहल की ओर चल पड़े थे। तो पूरी आप कहानी यहाँ लिखेंगे। मुरली कैसा लड़का था? मुरली हिम्मत वाला लड़का था। पांच छह वाक्य मुरली के बारे में लिखने हैं तो आपको लिखकर यहाँ दे दिए हैं, आप लिखकर अपनी कॉपी पर लिख सकते हैं। ठीक है, पठित गद्यांश, किसने अपने महावत को मारा था? मोती ने। उसने ऐसा क्यों किया? पागलपन में। मोती की कौन सी पदवी छिन गई? राजा साहब की खास सवारी की। ठीक है, आपके विचार में मोती के व्यवहार में परिवर्तन आने का कारण क्या हो सकता है? पशु भी भावुक होते हैं, मैंने शुरू में ही बता दिया, उनमें भी समझ होती है। जब उसने अपने महावत के बेटे मुरली को देखा, उसके मन में उसके लिए प्रेम की भावना पनपी, उसे अपनी गलती का भी एहसास हुआ। मोती के प्रति राजा साहब के व्यवहार के बारे में आप क्या सोचते हैं कि राजा साहब का व्यवहार पहले तो अच्छा था, लेकिन जब मोती ने उन पर हमला किया तो वो कठोर हो गए और होना भी वाजिब था, नहीं तो फिर राजा साहब पे ही अटैक हो जाता किसी दिन, है ना। खास हिंदी पर्याय विशेष, मिजाज स्वभाव, इनाम पुरस्कार, फौरन शीघ्र, जिंदा जीवित, कोशिश प्रयास, इशारा संकेत, कामयाब सफल, जगल जंगल, यानी कि अनुस्वार और अनुनासिक लगाने हैं। ठीक है, अनुस्वार मतलब बिंदी और अनुनासिक मतलब चंद्र बिंदु, तो इन दोनों का प्रयोग करते हुए ये आपको सारे शब्द लिखकर दे दिए गए हैं। ठीक है, आगे है सर्वनाम का सही रूप लिखकर वाक्य में रिक्त स्थान भरने हैं। तो वह का सही रूप हो गया उसे किसी बात का होश ना रहता था। मैं का सही रूप माँ मुझे भी अपने साथ बाजार ले गई। तुम का सही रूप तुम्हें आने में इतनी देर क्यों हो गई। उनका उनकी मुसीबत में उनकी, हम का हमने बहुत सहायता की। ढूंढने पर भी वे का सर्वनाम हो गया उन्हें।
कुछ पता ना चला। इन वाक्यों में संबंध बोधक आपको छांट कर लिखने हैं। मोती जंगल की तरफ भाग गया तो की तरफ लिखेंगे फिलिंग इन द ब्लैंक में, जिसको मैंने अंडरलाइन किया है आप उसे छांट कर सामने लिख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि दो संज्ञा दो सर्वनाम के बीच जो संबंध बताते हैं वो संबंध बोधक होते हैं। उपयुक्त मुहावरे से रिक्त स्थान भरने हैं, तो मैंने मुहावरों के रिक्त स्थान जो है वो भरकर आपको दे दिए हैं यहाँ पर इस पेज पे, आप देख सकते हैं। इसके बाद आपकी वर्कशीट अगर बुक लगी हुई है तो वर्कशीट डिस्कस कर लेते हैं। तो वर्कशीट में मोती के चैप्टर का पहला क्वेश्चन है, पृष्ठ संख्या पंद्रह और सोलह पर मोती के बारे में चार पांच पंक्तियाँ। तो वो चार पांच पंक्तियाँ यही हैं। राजा साहब की खास सवारी का हाथी था, सीधा था, समझदार था, कभी कभी गुस्सा करता था, अपने आपे में नहीं रहता था, उस हालत में उसे किसी बात की सुध नहीं रहती थी। कहानी के राजा साहब आपको कैसे व्यक्ति लगे? अच्छे थे वो, लेकिन जब उन्होंने मोती को पकड़वाने के लिए इनाम रख दिया तो वो थोड़े क्रोध में भी आ गए थे, क्योंकि वो अपनी जान भी बचाना चाहते थे। जब मुरली मोती को पकड़ के ले आया था वो उसे इनाम देने से भी ना हिचकिचाए, उन्होंने मोती की गलती के लिए उसे क्षमा भी कर दिया था। तो उनमें क्रोध भी है लेकिन दया की भावना भी है। पन और दार प्रत्यय लगाकर शब्द बनाने हैं, तो ये शब्द आपको बनाकर दे दिए गए हैं। इसके बाद विलोम शब्द हैं, क्रोध का शांत, कामयाब का नाकामयाब, चंचल का स्थिर, खर्च का जमा, सीधा का उल्टा, धनी का निर्धन। बहुवचन शब्द सामने लिखकर दे दिए हैं, सवारी का सवारियां, खबर का खबरें, लकड़ी का लकड़ियां, जंजीर का जंजीरें, और इसी प्रकार से चट्टान से लेकर रस्सी तक, ठीक है। वाक्यांशों के लिए एक शब्द लिखिए, लकड़ी फूस आदि की बनाई हुई शाजन, जिसे कहते हैं झोंपड़ी। जो हाथी हाँकता हो महावत। जो मनुष्य बोझा ढोने का काम करे बोझिया। जो व्यक्ति जानवरों का शिकार करे शिकारी। जो राजा का निवास स्थान हो राजमहल। इन मुहावरों का वाक्य प्रयोग करना था। ढिंडोरा पीटना, सुरेश ने सबके सामने अपने प्यार का ढिंडोरा पीटा। मुंह फेरना, गरीबी के समय निकट के संबंधी भी मुंह फेर लेते हैं। कमर कसना, विरोधी टीम कमर कसकर खेलने के लिए तैयार हो गई। दांतों तले उंगली दबाना, पूरा लिखा नहीं है। जादू देखकर रामू ने दांतों तले उंगली दबा ली। उंगली दबना, अपनी करतूतों के कारण उसकी उंगली दबी हुई है। तो यहाँ पर आपका पूरा चैप्टर हुआ फिनिश। वीडियो को लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा, दोस्तों के साथ शेयर किए बिना भी बिल्कुल मत जाइएगा। आपकी डिमांड पर चैप्टर सिक्स और सेवन अपलोड कर दिया गया है। ओके स्टूडेंट्स, पढ़िए पहले सात चैप्टर और अपना यू टी वन और जो भी आपका एस ए वन स्कूल में चल रहा है उसके अकॉर्डिंग अपनी तैयारी कीजिए। सात चैप्टर अपलोड हो गए हैं, सातों चैप्टर के अकॉर्डिंग अपने टर्म वन के एग्जाम दीजिए और बताइए आपके कितने मार्क्स आए हैं। ओके, चैप्टर एट है फसलों के त्यौहार, जैसे ही डिमांड आएगी अपलोड कर दिया जाएगा। चलिए सिक्स सेवन चैप्टर पढ़िए पहले, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, फिर देखते हैं कितने व्यूज आते हैं और एट चैप्टर लेकर आपके सामने आएंगे। ठीक है बच्चों, गुड बाय, टेक केयर।